सिक्षक वपरिशत गौरव भोशित तब होगी जब ये रास्ट गौरव शाली होगा और ये रास्ट गौरव शाली तब होगा जब ये रास्ट अपने जीवन मुल्यों वपरंपराओं का निर्वाह करने में सफल वसक्षम होगा और यह रास्ठ सफल वस सक्षम तब होगा जब शिक्षक अपने उत्तर दाई टुका नरवा करने में सफल होगा और शिक्षक सफल तब कहा जाएगा जब वहां प्रतेख व्यक्ति === में रास्ठ चरित्र का निर्मन करने में सफल हो यह व्यक्ति रास्थ भाव से शुन्य है रास्थ भाव से हीन है अपनी रास्टीता की प्रती सजग नहीं है तो यह सिक्षक की असफलता है और हमारा अनुभव साक्षी है कि रास्टी चरित्र के अभाव में हमने अपने रास्थ को अपमानित होते देखा है हमारा आनुभाव है कि शस्त्र से पहले हम शास्त्र के अभाव से पराजित हुए हैं हम शस्त्र और शास्त धारण करने वालों को रास्तिता का बूद नहीं करा पाए और व्यक्ति से पहले खंड-खंड हमारी रास्तिता हुई सिख्षक इस रास्त की रास्तिता वा सामर्थ को जागरित करने में असफल रहा प्रेदि शिख्षक पराज्य स्विकार कर ले तुपराजै का वा भाव रास्त के लिए खतक होगा अता वेद वंदना की साथ-साथ रास्त वंदना का स्वर भी दिशाओं में गूजना आवश् कराना कि यदि व्यत्ति की रास्ट की उपासना में आस्था नहीं रही तो उपासना की अन्यमार्ग वी संगर्ष मुक्त नहीं रह पाएंगे अता व्यक्ति से व्यक्ति से समाज वा समाज से रास्ट का एकिकरन आवश्यक है अता शिग रही व्यक्ति समाज वा रास्ट को एक और आवश्यक्ता पड़े तो शक्षक का सामर्थ शास्त्र है पर इदी मार्ग मैं शस्त्र बादक हो और रास्ट मार्ग कि कंटक सिर्फ की भाषा समझते हो तो शिक्षक उन्हें अपने सामर्थ का परिजय अवश्य दे अन्य था सामर्थ है इन सिक्षक अपने शास्त्रों की विरक्षा नहीं कर पाएगा संभव है कि इस रास्ट को एक सूत्र में बांधने के लिए सिक्षक को सत्ताओं से भी लड़ना पड़े पर समनन रहे कि सत्ताओं से रास्ट महत्वपून है अतहा रास्ट की वेदी पर सत्ताओं की आहोती देनी पड़े तो भी सिक्षक संकोच न करे इतिहां साक्षी है कि सत्ताओस्वारत की राजनिती ने इस रास्ट का आहित किया है हमें अब सिर्फ इस रास्ट का विचार करना है इस शासन सहयद्य तो ठीक अन्यदा सिक्षक अपने पुरोजों के पूर्णे वकिर्ति का समरन कर अपने उतरदाइतों का निर्वाह करने में सिध्धो विजयनिश्चित है सब तसंदू की संस्कृति की विजयनिश्चित है विजयनिश्चित है इस रास्ट के जीवन मुल्यों की विजयनिश्चित है इस रास्ट की आवशिक्ता मात्र आवाहन की है मभार्टी की जाए!